नमस्कार साथियों, आप सबका स्वागत करता हूं और आशा करता हूं आपका वीकेंड अच्छा जा रहा है। हम लाए हैं आपके लिए ताजा खबर ICICI bank के क्वार्टर रिजल्ट और कैसे ग्रोथ ड्राइवर बना हुआ है। जी हां, इंडिया की ग्रोथ का ड्राइवर है प्राइवेट बैंकों में ICICI bank. इसी वजह से शायद ये ट्रेडरों का भी बहुत फेवरेट बैंक होता है। जब आप देखें तो सबसे ज्यादा वॉल्यूम में टॉप फाइव एक्टिवली ट्रेडेड स्टॉक में होता है और इसी वजह से इंट्राडे में भी बहुत से लोग इसको ट्रेड करते हैं। हम इस वीडियो में बताएंगे आपको इसका क्वार्टर वन रिजल्ट का, हम इसके बारे में फंडामेंटल एनालिसिस करेंगे और उसके साथ में ही हम इसका टेक्निकल लेवल पर आपको बताएंगे कि आपको अगर बाय करना है तो आप कहां बाय कर सकते हैं और आपका क्या target होना चाहिए इसके लिए। ये सब इस वीडियो में आप सबके लिए। आइए चलकर जाने हम ICICI bank के बारे में पहले। जैसा आपको पता ही है, ICICI bank multiple bank facility provide करता है ये अपने कस्टमर्स के लिए। और इसमें सबसे अच्छी बात जो हमें लगती है इस बैंक की कि इनको कस्टमर केयर का बहुत अच्छे से अनुभव है। जी हाँ, कहाँ पे कैसे कस्टमर को हैंडल करना है वो बहुत अच्छी तरह से आता है इनके कस्टमर केयर को। स्पेशली आप अगर देखें तो प्राइवेट सेक्टर में बहुत सारे एम्प्लॉयज जो होते हैं वो कस्टमर केयर को ज्यादा ध्यान देंगे, ना कि उनकी फीस चार्जेस को। और क्योंकि अगर आप कॉर्पोरेट के साथ टाई अप हैं तो आपको फीस भी वेव हो जाती है इनके साथ में, अगर आपका सैलरी अकाउंट है इसमें। जैसे हमारे कुछ एम्प्लॉयज का है तो वो सैलरी उनकी वेव कर दी जाती है, उनकी जो चार्जेस होते हैं वो वेव कर दिए जाते हैं। अगर आप देखें यहाँ पे तो ये एनपीएस प्रोवाइड करते हैं आपको, आपको इंश्योरेंस प्रोवाइड करते हैं, कार्ड्स प्रोवाइड करते हैं, लोन्स प्रोवाइड करते हैं। और इनका कार्ड के साथ में काफी अच्छा ऑफर चल रहा है अभी कि आपको नो कॉस्ट ईएमआई पे चला जाएगा। आप व्हाइट गुड्स कोई भी लेंगे, टीवी, फ्रिज, वॉशिंग मशीन, तो आपको कोई ईएमआई देने की जरूरत नहीं है। आपको शायद पता ही होगा इनके ब्रांड एम्बेसडर शाहरुख खान जी हैं। अगर हम बात करें अपने चैनल की, आप सबका स्वागत है इस चैनल पर। अगर आप नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और आपको यहाँ पर वीडियो देखने के साथ साथ में motivational video, stock related information, latest results और उसके साथ में एजुकेशन वीडियो भी मिलेंगे। जी हाँ, आपकी जैसी जरूरत हो हम उसके हिसाब से आपको रिक्वायरमेंट के हिसाब से आपको चैनल पर वीडियो बना सकते हैं। अब आप हम चलकर देखते हैं फ्राइडे को कारोबार कैसा किया निफ्टी और बैंक निफ्टी ने, क्योंकि उसका रिजल्ट हमको बैंक के स्टॉक पे भी दिखाई देगा। अगर आप निफ्टी की बात करें, निफ्टी ने करीब एक बजे तक नेगेटिव रुख बनाए रखा, खुला भी नेगेटिव और थोड़ा प्रेशर नेगेटिव रहा, पर डेढ़ बजे के बाद से उसने थोड़ा एक स्पाइक दिखाया और इनफैक्ट कुछ मोमेंट के लिए वो ग्रीन भी रहा। उसके बाद में उसने अपना पूरा का पूरा डाउन ट्रेंड दिखाया और 21 पॉइंट बनकर गिरकर बंद हुआ। वहीं दूसरी ओर अगर आप बैंक निफ्टी के देखें वो ज्यादा कमजोर रहा। तो दोनों में थोड़ा डाइवर्जन चल रहा है। जैसे बैंक निफ्टी भी नेगेटिव खुला और उसने प्रेशर रखा एक बजे तक, पर ये डेढ़ बजे के बाद इसने कभी भी ग्रीन लाइन को टच नहीं किया और इसका प्रेशर ज्यादा रहा और ये करीब करीब 420 पॉइंट के आसपास गिरकर बंद हुआ। तो ये डिफरेंस है। अगर आप इसमें टॉप स्टॉक्स ट्रेडिंग में भी देखें तो ICICI जो है वो करीब ढाई प्रतिशत के आसपास गिरकर बंद हुआ है। हम अब विश्लेषण करेंगे इसके रिजल्ट का और इसका क्या एक्सपेक्टेशन होगा आगे के लिए। जैसा आपको बताया, इनके भी इंश्योरेंस प्रोडक्ट है, अभी इस टाइम पे कोविड के चलते हुए उनकी डिमांड काफी बढ़ रही है। अगर आप बात करें इनकी वैल्यूएशन की, तो इन कंपनी की वैल्यूएशन जो है वो करीब करीब टू।
thousand four hundred and seven sorry two hundred forty seven thousand crore की है। तो मार्केट कैप काफी काफी हेल्दी है और डिविडेंड 50% डिविडेंड ये देते हैं। ज्यादा डिविडेंड का रिजल्ट नहीं है। अगर आपको डिविडेंड स्टॉक देखने तो आप मेरे पोर्टफोलियो के और स्टॉक देख सकते हैं, जैसे आईसीआईसीआई हो गया आपका, आईटीसी हो गया, पर आईसीआईसीआई आपका ग्रोथ के हिसाब से अच्छा है। अब जरा इसके क्वार्टर के रिजल्ट की बात की जाए, इनकम जो ग्रोथ हुई है वो 22% इंक्रीज हुई है ईयर ऑन ईयर। अगर बात करें तो 26,000 करोड़ की इनकम है उनकी, काफी हेल्दी इनकम दिखाई है उन्होंने। और प्रॉफिट आफ्टर टैक्स अगर क्वार्टर ऑन क्वार्टर ग्रोथ की बात करें तो उसमें भी 36% का ग्रोथ दिखाया है। देखिए आप, ऐसे क्वार्टर जहां पर कोविड का बहुत इंपैक्ट है, ज्यादातर कंपनीज का प्रॉफिट नहीं बढ़ रहा है इतना, इसने 36% का शानदार प्रॉफिट आफ्टर टैक्स दिखाया है। तो ये, और उम्मीद जो थी उसकी करीब 1,900 करोड़ की थी, तो उम्मीद से कहीं ज्यादा 20% ज्यादा उम्मीद से इसने रिटर्न दिखाया है 2,599 करोड़ का। तो कल तो मुझे लगता है ये स्टॉक काफी अच्छे रिजल्ट के बेसिस पर चलेगा, प्रोवाइडेड निफ्टी और बैंक निफ्टी थोड़ा इसको सपोर्ट करें। अब दूसरा पॉजिटिव न्यूज इसमें, इन्होंने अपने लोम्बार्ड सेगमेंट जो आईसीआईसीआई लोम्बार्ड का, उसका 3.9% हिस्सा बेच दिया है, जिससे उनको थोड़ी ग्रोथ मिली है। <coughs> और प्रूडेंशियल लाइफ का भी उन्होंने 1.5% हिस्सा बेच दिया है। तो लिक्विडेशन कर रहे हैं अपने स्टॉक का, अच्छी बात है। जैसा टाइम है उसके हिसाब से काम करना चाहिए। इन्होंने अपने ग्रोथ दिखाने के लिए थोड़ा सेल भी किया है और इससे उनको 3,300 करोड़ का करीब करीब नेट सेल मिली है, जिसमें उन्होंने एक्सपेंस वगैरह निकाल के उनको प्रॉफिटेबिलिटी बाद में दिखाई है। अब अगर बात करें आगे इनकी जो एनपीए है वो थोड़ा सा इनका एक पॉजिटिव हुआ है अभी के हिसाब से। ओवरऑल एनपीए तो रिलेटिवली ज्यादा है, अगर हम बात करें ओवरऑल एनपीए की 5.46% है अभी, पर इसमें इंप्रूवमेंट इन्होंने इस तरह से दिखाया कि इनका एनपीए जो था इनिशियली 6.5 के आसपास था, तो उसको घटाकर इसने अच्छा रिजल्ट दिखाया है। अब यहाँ पर एनपीए कंट्रोल किया है। पर अगर आप बैंकिंग सेक्टर के दिग्गज एचडीएफसी की बात करें तो वहां पे करीब 1.5 है, उसके कंपैरिजन में अभी भी काफी बड़ा एनपीए है। पर एनपीए समझ में आता है क्योंकि ग्रोथ को ज्यादा फोकस करते हैं यहाँ पर, तो हो सकता है कुछ लोन्स, एग्रेसिव लोन भी देने पड़ते हैं इनको। अगर एनआईआई की बात की जाए, ये भी बहुत अच्छी पॉजिटिव खबर है इनके रिजल्ट में। एनआईआई जो है 20% इंक्रीज हुआ है। एनआईआई क्या होता है? नेट इंटरेस्ट इनकम। बैंक का काम क्या है? बैंक का सिंपल कंसेप्ट होता है, आपको फंडामेंटल समझना है। बैंक एक आदमी से पैसा लेता है, दूसरे आदमी को पैसा देता है, कॉर्पोरेट को पैसा देता है। तो आप और हम जैसे लोगों से पैसा लेता है, हम फिक्स डिपॉजिट करते हैं, तो हमें वो कुछ ब्याज देता है, 6% 7% जैसे आपकी फिक्स डिपॉजिट का टाइम है। और वो हमसे लोन लेके वो बैंकों को हो सकता है 10%, हो सकता है 11% कॉर्पोरेट को लोन देता है। तो हमसे लोन लेता है सस्ते दर पे और कॉर्पोरेट को लोन देता है ज्यादा दर पे। जो डिफरेंस आता है और एक्सपेंस हटाने के बाद में वो उसका नेट इंटरेस्ट इनकम होता है। तो इसके चलते हुए इनका काफी अच्छा ग्रोथ दिख रहा है इस रेफरेंस में, काफी अच्छी खबर आई है स्टॉक के रेफरेंस में। जरा अब हम इसका एक बार स्टॉक का लॉन्ग टर्म व्यू देख लें। जैसा आपको पता है ये इनिशियली एक अपवर्ड चैनल की बात, अपवर्ड चैनल में बना हुआ था और देखे तो करीब करीब 280 के लेवल पर यहां पर था। अगर हम इसको और डिटेल में देखें तो इसने जाने के बाद में जो हाई बनाया है वो 547, 550 के आसपास बनाया है। जी हाँ, तो ये इसका रेजिस्टेंस भी काम करेगा क्योंकि इसने कई बार इसको टच करने की कोशिश की पर निकल नहीं पाया। और फिर कोविड के चलते हुए तो इसकी जैसे एकदम बहुत ज्यादा रिडक्शन हुआ और इसका शेयर का जो लो प्राइस बना है वो करीब करीब यहाँ पे जाके बना है आपका 268 के आसपास। तो ये हम सब डिटेल में बात करेंगे। और आपको खरीदना है तो कहाँ पे खरीद सकते हैं और आपको आगे फ्यूचर का आउटलुक क्या दिख रहा है। इसका 381 के आसपास कल इसका मार्केट बंद हुआ है वीकली चार्ट के बेसिस पर अगर देखा जाए। और फर्दर डीप डाइव करें, अगर इसको हम इसका फिबोनाची रिट्रेसमेंट निकालने की कोशिश करें तो जो इसका फर्स्ट लेवल का रेजिस्टेंस होना चाहिए था इस रिट्रेसमेंट के बाद में, वो इसने ऑलरेडी क्रॉस कर दिया है इसी हफ्ते में। जी हाँ, रिजल्ट आने से पहले इसने क्रॉस कर दिया है तो 371। अब इसको अगले लेवल से जाने से कोई नहीं रोक सकता है। जी हाँ, अगला लेवल है इसका 409 का और हमारी उम्मीद यह है कि हो सकता है ये कल ही मंडे को ही इतना अच्छा रिजल्ट दिखने के बाद में ये थोड़ा अप मूवमेंट रखे, पर प्रोवाइडेड अगर निफ्टी और बैंक निफ्टी इसको सपोर्ट कर रहे हैं। अगर किसी वजह से निफ्टी और बैंक निफ्टी थोड़ा कम जाते हैं तो हम आपको दिखाएंगे, जब हम आपको डेली इंट्राडे चार्ट दिखाएंगे तो आपको समझ आएगा हम क्यों बोल रहे हैं यहाँ पे। और उसके बाद में इसने क्रॉस किया तो 444 का एक नेक्स्ट लेवल रहेगा, जो कि अब लग रहा है कि इस क्वार्टर में उसको अच्छा रिजल्ट दिखाना चाहिए, क्योंकि अब कोविड सिचुएशन थोड़ी इंप्रूव होती जा रही है। आगे बात करते हैं कोविड का इंपैक्ट क्या हुआ है। तो दोनों इंपैक्ट है कोविड के, पॉजिटिव भी और नेगेटिव भी, हम पूरी विश्लेषण करेंगे आपको। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज एक छोटा सा अपना प्यार दीजिएगा लाइक के रूप में। आपको जैसे पता है इन्होंने मॉरेटोरियम एक्सटेंशन किया हुआ है लोन्स फैसिलिटी के लिए, तो वो थोड़ा सा नेगेटिव है, इनका इंटरेस्ट कम हो गया है, फीस चार्ज नहीं कर सकते हैं, तो इस वजह से देखिए आपकी इनकी क्रेडिट डिमांड जो कोविड के चलते हुए वो कम हो गई है और इनका रिजर्व जो उनको रखना पड़ रहा है वो 5,550 का करोड़ का उन्होंने एक रिजर्व सेट किया है असाइड इस क्वार्टर में अपने रेफरेंस के लिए। तो ये अच्छी खबर है कि वो ऑलरेडी इसको इंपैक्ट समझ रहे हैं और इंपैक्ट की वैल्यू 5,550 करोड़ उन्होंने सेट की है। जैसा होगा वैसा वो उसके अकॉर्डिंगली उसको एडजस्ट करेंगे, पर यह काफी अच्छी क्वांटिटी में उन्होंने सेट किया है अपने रिजर्व को, जो कि रिलेटिवली कहा जाए अच्छा स्ट्रेटेजी मूव रहेगा उनका। अब आगे अगर हम बात करें तो उन्होंने कहां पे और उनका नेगेटिव है इसकी वजह, क्योंकि कोविड के चलते हुए इनकी फीस बोरोइंग भी कम हुई है और उसके साथ में कंजम्पशन स्पेंड भी थोड़ा कम हुआ है, तो ये दोनों चीजें नेगेटिव रहेंगी इसके साथ में। हेल्थ इंश्योरेंस इनका बढ़ गया है तो ये एक पॉजिटिव है इनका कोविड का इंपैक्ट, क्योंकि अब ज्यादातर लोग सब सोच रहे हैं किस तरह से कोविड का इंपैक्ट को हम लोग मिनिमाइज किया जाए। तो अब अगर हम इसका स्टेक होल्डर देखें, शेयर होल्डर पैटर्न देखें, तो प्रमोटर का कोई स्टेक नहीं है इसमें, सब एफआईआई के 43% है और डीआईआई के 48% है। अगर दोनों को आप ऐड कर दिया जाए तो करीब 91% बहुत स्ट्रॉन्ग हैंड में है स्टॉक। इसी वजह से इस स्टॉक का ग्रोथ मोमेंटम बहुत ज्यादा रहता है। जब भी STOCK MARKET चलता है ये भी बहुत तेजी से भागता है। अब अगर इसकी बात करें दूसरे अदर्स की, अदर्स में केवल 7% के पास है लोगों का जो रिटेल के पास इन्वेस्टर है। तो आपको अगर स्टॉक में इंटरेस्ट बनाना है तो हम इसकी बहुत अच्छी रिकमेंड कर रहे हैं आपको, आपको ये स्टॉक आपके पोर्टफोलियो में होना चाहिए ग्रोथ की अगर आपको पोर्टफोलियो देखना है तो। अब बात करते हैं आगे चलकर हम यहाँ पे इसके डेली चार्ट की। डेली चार्ट में सुपर ट्रेंड एक हमारा क्विक इंडिकेटर पैरामीटर होता है। अगर आप देखें तो इस सुपर ट्रेंड ने हमको यहाँ पर मार्च में ही आपको रिजल्ट का बता दिया था कि आने से पहले ही इसने अप्रैल शुरू में ही इसने बता दिया था कि हम यहाँ पे पॉजिटिव जाने वाले हैं। अब उसके बाद में चलते हुए हुआ क्या कि ये थोड़ा कंसोलिडेशन किया, थोड़ा अप गया, पर सुपर ट्रेंड हमेशा इसको अप मूवमेंट रखा है। तो अगर आप इसको इंट्राडे ट्रेंड करते हैं तो पहले प्लीज लॉन्ग टर्म का ट्रेंड देखिए जो डेली ट्रेंड है, और फिर अपना 15 मिनट कैंडल स्टिक लगाइए, उससे आपको फायदा मिलेगा।
अब हम बात करते हैं यहाँ पर अगर मूविंग एवरेज का देखा जाए, जो स्लो एवरेज माना जाता है, तो उसका जो ट्रेंड था वो जून के आसपास यहाँ पे आया। जून में उसने बाय सिग्नल दिया, बीच में कभी बाय, बाय कभी सेल कभी चल रहा था, पर जून में आके उसने बाय सिग्नल दिया यहाँ पे 330 के आसपास और अभी 381 के आसपास ये बाय सिग्नल चल रहा है यहाँ पर। वही चीज मैं आपको बताना चाहता हूँ इंट्राडे पे। अगर आप इंट्राडे में काम करते हैं तो आप देखिए बैंक निफ्टी नेगेटिव खुला, नेगेटिव रहा और उसके बाद में जब निफ्टी थोड़ा ऊपर चढ़ने लगा इसने भी थोड़ा ऊपर रिकवरी की, पर बंद होते होते थोड़ा नीचे गया। तो ये ज्यादातर निफ्टी और बैंक निफ्टी का पैटर्न फॉलो करता है। अगर आपको बैंक निफ्टी में ट्रेड नहीं करना है, आईसीआईसीआई में ट्रेड करना है तो आप कर सकते हैं। अगर आपको आईसीआईसीआई में ट्रेड नहीं करना है तो आप बैंक निफ्टी और निफ्टी में ट्रेड कर सकते हैं। ये हम लोग पेड सर्विस प्रोवाइड करते हैं। जी हाँ, हम लोग इंटरडे के बेसिस पर निफ्टी के फ्यूचर, बैंक निफ्टी के फ्यूचर के लेवल बताते हैं और उसके साथ में हम लोग आपको ऑप्शन ट्रेड भी देते हैं, स्पेशली फ्यूचर एंड ऑप्शन जो एक्सपायरी डे होता है थर्सडे को, उसमें सेलिंग वाली स्ट्रेटेजी हम लोग आपको बताते हैं। अगर आपको ये सर्विस चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में डालिएगा, हम आपकी डिटेल इन्फॉर्मेशन उसमें आपको बता देंगे। अब जरा और बात की जाए इसकी आईसीआईसीआई की क्या पॉजिटिव खबर आई है। एनपीए जैसा बताया, एनपीए इंप्रूव हुआ है और जो एनआईआई है वो भी इनका इंप्रूव हुआ है 20% जैसा हमने आपको अभी बताया था। दोस्तों एक बार वीडियो को प्लीज लाइक कीजिएगा, इसमें मेहनत लगती है बनाने में, आपका एक लाइक बहुत आसान कर देता है हमारी लाइफ को, हमें खुशी देती है। Please have consultation with your financial adviser before investing in trading. अब इसके target की और लेवल्स की बात कर ली जाए, ये सबसे इंपॉर्टेंट सेक्शन है। अगर आपने पहला पिछले फिबोनाची ट्रीटमेंट्स का लेवल देखा है, वो अलग लेवल से निकलते हैं, वो अलग फंडामेंटल से निकलते हैं, ये थोड़े अलग फंडामेंटल से निकलते हैं। आप दोनों को आप लेवल पे ध्यान रखिए। हमारे हिसाब से कल मार्केट को ये यहाँ पे 400 के आसपास डेफिनेटली क्रॉस करेगा और उसके बाद में उसका नेक्स्ट target जो आपको एक्सपेक्ट करना है वो 480 के आसपास रखना है। हमारी सलाह आपको अगर कल मार्केट में खुलते हुए मिलता है ये तो आप इसको प्लीज एक्यूमुलेट कीजिए यहाँ पर। जैसा मैं हमेशा बोलता हूँ, आपको दो लेवल पे एक्यूमुलेट करना है, एक यहाँ पर और दूसरा लेवल आपको जो रखना है 340 का एक बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है इसका ये। तो आप कुछ क्वांटिटी अपनी यहाँ पे रखिए, बाकी क्वांटिटी को कैश के लिए रखिए। कैश रिजर्व होना चाहिए आपके पास में, ताकि अगर किसी वजह से मार्केट डाउन होने लगा या कोई और खबर आई उसकी वजह से ये आपका नीचे आए तो आपको सपोर्ट की तरह से काम कर सके। एक बार इसने 440 को क्रॉस किया तो ये डेफिनेटली लाइफ टाइम हाई 550 को क्रॉस करेगा। जी हाँ, हमारा शॉर्ट टर्म का target जो हम एक से तीन महीने के लिए बोल रहे हैं 440 का, और जो हम LONG TERM बोल रहे हैं एक साल के लिए आसपास, ये 550 का target हम आपको बता रहे हैं। ये target अपने लेवल पर मार्क करके रखिएगा। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन है तो प्लीज कमेंट सेक्शन में डालिए, हम उसका आंसर करने की कोशिश करेंगे। और साथ में हम आपका अगर कोई स्पेशल वीडियो आपको बनवाना है तो आप वो भी बता दीजिए, हम आपको बताएंगे इसके बारे में। दोस्तों ये था target, हमने जो आपको दो target बताए, शॉर्ट टर्म और LONG TERM के लिए। अपना समय देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। मैं आपका बहुत आभारी हूँ। आपका प्रेम और स्नेह इसी तरह आता रहे तो हम लोग ग्रो करते रहेंगे। Thank you.